या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। नवरात्रि अर्थात नौ रातें। इन नौ रातों और दस दिनों के दौरान देवी के अलग अलग नौ रूपों की पूजा की जाती है। नवरात्र में आठवें दिन यानी अष्टमी तिथि Mahagauri शक्ति की पूजा को समर्पित है। नाम से ही प्रकट है कि इनका रूप पूर्णतः गौरवर्ण है। इनकी उपमा शंख, चंद्र और कुंद के फूल से दी गई है। शिवपुराण के अनुसार Mahagauri को आठ साल की उम्र में ही अपने पूर्व जन्म की घटनाओं का आभास हो गया था, इसलिए उन्होंने आठ साल की उम्र से ही भगवान शिव को पति रूप में पाने के लिए तपस्या शुरू कर दी थी। इसलिए अष्टमी के दिन Mahagauri का पूजन करने का विधान है। इस दिन माँ की पूजा में दुर्गा सप्तशती के मध्यम चरित्र का पाठ करना विशेष फलदायी होता है। माँ गौरी के सभी आभूषण और वस्त्र श्वेत हैं, इसीलिए उन्हें श्वेतांबर धरा कहा गया है। चार भुजाएं हैं और वाहन वृषभ है, इसीलिए वृषारूढ़ा भी कहा गया है उनको। माता Mahagauri की पूरी मुद्रा बहुत शांत है। पति रूप में शिव को प्राप्त करने के लिए Mahagauri ने कठोर तपस्या की थी। इसी वजह से उनका शरीर काला पड़ गया था, लेकिन तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उनके शरीर को गंगा के पवित्र जल से धोकर कांतिमय बना दिया और इस तरह उनका रूप गौरवर्ण का हो गया। इसीलिए वो Mahagauri कहलाई। माँ Mahagauri को शिवा भी कहा जाता है। इनके एक हाथ में दुर्गा शक्ति का प्रतीक त्रिशूल है तो दूसरे हाथ में भगवान शिव का प्रतीक डमरू है। अपने सांसारिक रूप में Mahagauri उज्ज्वल, कोमल, श्वेतवर्णी और श्वेत वस्त्रधारी और चतुर्भुजा हैं। उनके एक हाथ में त्रिशूल और दूसरे हाथ में डमरू है तो तीसरा हाथ वर मुद्रा में है और चौथा हाथ एक गृहस्थ महिला की शक्ति को दर्शाता है। Mahagauri को गायन और संगीत बेहद पसंद है। इनके समस्त आभूषण आदि भी श्वेत हैं। Mahagauri की उपासना से पूर्व संचित पाप नष्ट हो जाते हैं। माता Mahagauri के बारे में कई कथाएं प्रचलित हैं। एक कथा के अनुसार माँ Mahagauri ने देवी पार्वती रूप में भगवान शिव को पति रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तपस्या की थी।
एक बार भगवान भोलेनाथ ने पार्वती जी को देखकर कुछ कहा, जिससे उनका मन आहत होता है और पार्वती जी तपस्या में लीन हो जाती हैं। इस प्रकार वर्षों तक कठोर तपस्या करने पर जब पार्वती जी नहीं आती हैं तो पार्वती को खोजते हुए भगवान शिव उनके पास पहुंचते हैं। वहां पहुंचकर उन्होंने देखा कि पार्वती जी उनका रंग अत्यंत ओजपूर्ण है। उनकी छटा चांदनी के समान श्वेत और कुंद के फूल के समान धवल दिखाई पड़ रही है। उनके वस्त्र आभूषण से प्रसन्न होकर देवी उमा को गौर वर्ण का वो वरदान देते हैं। Mahagauri रूप में देवी करुणामयी, स्नेहमयी, शांत और मृदुल दिखती है। Mahagauri से संबंधित एक अन्य कथा भी प्रचलित है, जिसके अनुसार एक सिंह काफी भूखा था। वो भोजन की तलाश में वहां पहुंचा जहां देवी उमा तपस्या कर रही थी। देवी को देखकर सिंह की भूख बढ़ गई, परंतु वो देवी के तपस्या से उठने का इंतजार करते हुए वहीं बैठ गया। इस इंतजार में वो काफी कमजोर हो गया। देवी जब तप से उठी तो सिंह की दशा देखकर उन्हें उस पर बहुत दया आई और माँ उसे अपनी सवारी बना लेती हैं, क्योंकि एक प्रकार से उसने भी तपस्या की थी। इसीलिए देवी गौरी का वाहन बैल और सिंह दोनों ही हैं। Mahagauri अमोघ फलदायिनी है। इनकी पूजा से भक्तों के तमाम कलुष धुल जाते हैं, पूर्व संचित पाप भी नष्ट हो जाते हैं। Mahagauri का पूजन, अर्चन, उपासना, आराधना कल्याणकारी है। इनकी कृपा से अलौकिक सिद्धियां भी प्राप्त होती हैं। अब हम आपको बता रहे हैं माता आदिशक्ति की सहायक शक्तियों के बारे में। ये शक्तियां हैं चौसठ योगिनियां, जिनकी मदद से माता आदिशक्ति इस संसार का राजकाज चलाती है और सृष्टि के अंत काल में ये मातृका शक्तियां वापस माँ आदिशक्ति में पुनः विलीन हो जाती हैं और सिर्फ माँ आदिशक्ति ही बचती है फिर से पुनर्निर्माण के लिए। चौसठ योगिनियां समय समय पर माता दुर्गा के सहायक शक्तियों के रूप में काम करती हैं और दूसरे दृष्टिकोण से देखा जाए तो ये मातृका शक्तियां तंत्र भाव और शक्तियों से परिपूरित हैं और मुख्यतः तंत्र ज्ञानियों के लिए प्रमुख आकर्षण का केंद्र हैं। दरअसल ये सभी आदिशक्ति माँ काली का अवतार हैं। घोर नामक दैत्य के साथ युद्ध करते हुए माता ने ये अवतार लिए थे। ये भी माना जाता है कि ये सभी माता पार्वती की सखियां हैं।
इन चौसठ देवियों में से दस महाविद्याएं हैं और सिद्ध विद्याओं की भी गणना की जाती है। ये सभी आद्या शक्ति काली के ही भिन्न भिन्न अवतारी अंश हैं। ये भी कहा जाता है कि समस्त योगिनियों का संबंध मुख्यतः काली कुल से है और ये सभी तंत्र और योग विद्या से घनिष्ठ संबंध रखती हैं। समस्त योगिनियां अलौकिक शक्तियों से संपन्न हैं। प्रमुख रूप से आठ योगिनियां हैं, जिनके नाम इस प्रकार हैं। सुर सुंदरी योगिनी, मनोहरा योगिनी, कनकवती योगिनी, कामेश्वरी योगिनी, रति सुंदरी योगिनी, पद्मिनी योगिनी, नतिनी योगिनी और मधुमती योगिनी। चौसठ योगिनियों की बात करें तो उनके नाम इस प्रकार हैं। बहुरूप, तारा, नर्मदा, यमुना, शांति, वारुणी, क्षेमंकरी, ऐन्द्री, वाराही, रणवीरा, वानरमुखी, वैष्णवी, कालरात्रि, वैद्य रूपा, चर्चिका, बेतली, छिन्नमस्तिका, वृषवाहन, ज्वालाकामिनी, घटवार, कराकाली, सरस्वती, विरूपा, कौवेरी, भलुका, नारसिंही, बिरजा, बिकतान्ना, महालक्ष्मी, कौमारी, महामाया, रति, करकरी, सर्पश्या, यक्षिणी, विनायकी, विंध्यवासिनी, वीर कुमारी, माहेश्वरी, अंबिका, कामिनी, घटाबरी, स्तुति, काली, उमा, नारायणी, समुद्र, ब्रह्मिणी, ज्वालामुखी, आग्रेयी, अदिति, चंद्रकांति, वायुवेगा, चामुंडा, मूर्ति, गंगा, धूमावती, गांधार, सर्वमंगला, अजिता, सूर्यपुत्री, वायुवीणा, अघोर और भद्रकाली। किसी भी प्रकार की मनोकामना को पूर्ण करने के लिए इनकी साधना की जाती है। ये विधान शीघ्र फलदायक है। चौसठ योगिनियों के भारत में चार प्रमुख मंदिर हैं, दो उड़ीसा में और दो मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में एक मुरैना जिले के थाना रिठौरा काला में ग्राम मितावली में है। इसे एकांतेश्वर महादेव मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा एक दूसरा मंदिर खजुराहो में स्थित है। आज हमने देवी माँ के अष्टम स्वरूप माता Mahagauri और चौसठ योगिनियों के बारे में चर्चा की। अगली कड़ी में हम बात करेंगे नवदुर्गा के नवम स्वरूप माँ सिद्धिदात्री की और बताएंगे क्यों होती है नौ दिनों तक दुर्गा पूजा। यदि आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरोध है कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। धन्यवाद। देवी माँ की कृपा आप पर सदैव बनी रहे। जय माँ दुर्गे।